हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? आज मैं आपको Fraction का दूसरा पार्ट पढ़ाने जा रहा हूँ। एक पार्ट हमने पहले वीडियो डाल दी है उसकी, अगर आपने ना देखा हो तो आप उसे जाके देख सकते हैं। यहाँ पर आपके सामने एक आकृति बनी हुई है, इसको 12 भागों में बांटा गया है। जैसा कि आप देख रहे हैं कि इसमें कुछ लाल रंग से इसको हिस्से रंगे गए हैं। तो हमें बताना है कि कौन सा हिस्सा रंग वाला है और कौन सा हिस्सा बिना रंग वाला। तो यहाँ पर पहले हम रंग वाला हिस्सा गिनेंगे, एक, दो, तीन, चार और पाँच। ये पांच हिस्से रंग वाले हैं, तो उत्तर आया हमारा पाँच बटे बारह। बारह किस लिए लिखा? क्योंकि ये बारह भागों में डिवाइड किया गया है, बांटा गया है। तो जितने भाग होते हैं किसी आकृति के उसे हम नीचे लिखते हैं और जितने हमें बताने होते हैं वो ऊपर लिखते हैं। इसके बाद हम देखेंगे कि बिना रंग वाला हिस्सा, तो बिना रंग वाला हिस्सा यहाँ गिनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और सात। यहाँ सात हिस्से बिना रंग वाले हैं, तो हमारा उत्तर हुआ सात बटे बारह। अब यहाँ पर राधा के खेत को बारह बराबर भागों में बांटा गया है और इनमें अलग-अलग फलों के बाग लगाए गए हैं। यहाँ आप देख सकते हैं कुछ सेब के, अंगूर के, संतरे के और आम के बाग हैं। तो इन प्रश्नों के हमें उत्तर देने हैं। तो पहला प्रश्न है कि कौन सा फल सबसे ज़्यादा भाग में लगाया गया है और वह पूरे खेत का कितना भाग है। अब हमें पता है कि यहाँ पर इसके बारह भाग हैं, तो बारह भाग में जितने भाग में सबसे ज़्यादा जो भी भाग होगा, फल का भाग होगा, वो इसका उत्तर होगा। तो यहाँ पर हम गिनते हैं, सेब को गिनते हैं पहले एक बार, एक, दो, तीन, चार, पाँच। इसके बाद हमें संतरे भी कुछ ज़्यादा दिखाई दे रहे हैं, तो संतरे भी एक बार हम गिनेंगे। यहाँ पर एक बार रंग चेंज कर लें ताकि आपको देखने में आसानी हो। एक, दो, तीन, चार। तो आप देख सकते हैं कि संतरे के कम हैं और यहाँ पे सेब के ज़्यादा हैं। तो हमारा यहाँ उत्तर आएगा सेब और पाँच बटे बारह, क्योंकि हमारे सेब के बाग की संख्या यहाँ पे पाँच है और टोटल भाग यहाँ हमारे बारह हैं, तो इसका उत्तर होगा पाँच बटे बारह।
अब अगला प्रश्न है, खेत के कितने भाग में आम के बाग हैं? अब यहाँ इस खेत में देखिए आम कहाँ है, तो यहाँ आम है, तो ये है, इसे हम गिनते हैं एक, तो एक भाग में हमारा आम का बाग है और कुल भाग बारह, तो उत्तर हुआ हमारा एक बटे बारह। अगला प्रश्न है, कितने भाग में अंगूर के बाग हैं? अब हम अंगूर के बाग गिनेंगे, एक, दो, और यहाँ कहीं अंगूर के बाग नहीं है, खेत में दो भाग अंगूर हैं, तो यहाँ पे हम लिखेंगे दो बटे बारह। बारह यानी कि पूरे इस खेत को जितने भागों में बांटा गया है, तो उसे हम दोबारा यहाँ पे बारह करके लिखेंगे। अगला प्रश्न है, संतरे के लिए खेत के कितने भाग का उपयोग किया गया है? अब संतरे के लिए हम दोबारा गिनेंगे इसे, एक, दो, तीन, चार, तो यहाँ कुल भाग हो गए चार संतरे के और टोटल है हमारे यहाँ बारह। तो संतरे के लिए खेत का भाग उपयोग किया गया चार बटे बारह। इस आकृति में कुछ स्माइली बनाई गई हैं, इसकी संख्या गिनते हैं पहले कितनी है, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह। तो हमारे पास आकृति इसमें जो स्माइली हैं वो सोलह हैं। तो इसमें से हमें बताना है कि कुल स्माइलीज में से नीली स्माइली कितनी है। तो नीली स्माइली हम गिनेंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। तो यहाँ छः स्माइली हमारी नीली हैं और टोटल है हमारी बारह। तो उत्तर आएगा हमारा छः बटे सोलह। इसी तरह हम लाल स्माइली गिनेंगे, एक, दो, तीन, तो तीन लाल स्माइली और टोटल हमारी हुई थी सोलह, तो हम लिखेंगे तीन बटे सोलह। अब हमारे पास पीली स्माइली है, तो पीली स्माइली के लिए हम क्या करेंगे, इसे गिनेंगे एक, यहाँ और कोई पीली नहीं है तो एक स्माइली पीली और टोटल हमारी थी सोलह, तो हम लिखेंगे एक बटे सोलह। अब स्लेटी स्माइली हमें गिननी है कि स्लेटी स्माइली कितनी है, इसके लिए गिनेंगे एक, दो, तो दो स्लेटी स्माइली हैं, तो हम उत्तर लिख सकते हैं दो बटे सोलह। सोलह नीचे इसलिए क्योंकि इसका कुल जो संख्या है वो हमारी सोलह है। तो अगली प्रश्न की तरफ चलते हैं हम।
यहाँ पर मंजू के पास एक चॉकलेट है, उस चॉकलेट का उसने एक चौथाई भाग राजी को दे दिया और एक तिहाई भाग सुगंधा को और छठा भाग शीला को दे दिया। बाकी जो हिस्सा बचा उसने वो खा लिया। अब हर एक को चॉकलेट में कितने हिस्से मिले, यहाँ हमें लिखकर बताना है। तो आइए देखते हैं। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि मंजू ने इसके लिए इसको बारह बराबर भागों में बांट दिया है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह। यहाँ बारह बारह बराबर इसके भाग किए गए हैं। अब राजी को उसने दिया इसका एक चौथाई, एक चौथाई यानी कि एक बटा चार। तो एक बटा चार कैसे निकालेंगे? जब हमें कुल भाग पता होते हैं और उसके हमने चार हिस्से करने हैं, नीचे चार से मतलब हमने इसके चार हिस्से किए हैं, तो एक हिस्से में कितना आएगा ये निकालने के लिए हम इस बारह को इस चार से भाग करेंगे। यहाँ भाग कर दिया हमने चार से, तो चार को बारह को जब हम चार से भाग करते हैं तो उत्तर आता है तीन। कैसे? चार के पहाड़े में आप देखिए बारह कितने पे आएगा, चार तीय बारह, तो उत्तर आया तीन। तो इसका एक भाग जब हम चार भागों में इस चॉकलेट को बांटेंगे तो उसका एक भाग में तीन भाग आएंगे, एक, दो, तीन। अब सुगंधा का उसने दिया एक तिहाई भाग। एक तिहाई भाग किस तरह देगी, उसके लिए हमें इसको एक बटे तीन लिखना होगा। और अब हम देख सकते हैं कि कुल भाग हमारे बारह हैं, तो इसको हमें तीन भागों में बांटना होगा। तीन भागों में बांटने के लिए हम टोटल भागों को जितने बारह भाग हैं यहाँ बारह लिखेंगे और इसको नीचे जितना तीन लिखा है तो इस तीन से हम इसको भाग करेंगे। तो जब तीन से बारह को हम तीन से भाग करेंगे तो उत्तर आता है हमारा चार, यानी कि एक भाग में हमारे चार होंगे। यहाँ हम इसके तीन भाग करके देख सकते हैं, ये देखिए एक भाग, फिर इसका दूसरा भाग ये, और ये इसका तीसरा भाग। तो हर एक भाग में आपको चार दिखाई देंगे। तो उसको एक तिहाई भाग मिला था, यानी कि एक भाग मिला है, तो एक भाग में कितनी है चॉकलेट, चार, तो इसको चार हिस्से यहाँ से मिल गए। अब शीला को दिया उसने छठा भाग, तो छठा भाग निकालने के लिए यानी कि एक बटा छठा भाग, तो हमें छह भाग करने होंगे इस चॉकलेट के। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इस बारह को हम छः से भाग देंगे। तो पहले हम बारह लिखेंगे, भाग का चिन्ह लगाएंगे, उसके बाद छः लिखेंगे और छः से बारह को जब हम छः से भाग देंगे तो उत्तर आता है हमारा दो।
तो यानी कि इसको हमने छः बराबर भागों में बांट दिया इस चॉकलेट को, तो एक भाग में हमारे होंगे दो। जिस तरह हम देख सकते हैं, एक ये ले लिया हमने, एक यहाँ पे ये ले लिया, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे और एक यहाँ पे। तो आप देख सकते हैं कितने भाग बने हमारे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। छः भाग बने हैं और हर भाग में कितने आए? दो, एक, दो। तो यानी इसको छठा भाग मिला दो। ये दो भाग उसे खाने को मिलेंगे। अगला हम देखते हैं कि बाकी बचा खुद खा लिया। अब मंजू ने बाकी बचा हुआ खुद खा लिया। अब हम देख सकते हैं कि यहाँ तीन भाग उसने दे दिए थे, चार यहाँ दे दिए थे, दो दे दिए थे। किसमें से दिए थे? इन जब जो उसने बारह भाग बराबर बांटे थे। तो यहाँ हम देख सकते हैं कि तीन जमा चार जमा दो, जब हम इसे जोड़ेंगे तो उत्तर आएगा नौ। तो गिन के देख लेते हैं, एक, दो, तीन, यहाँ तीन दे दिए, चार आगे गिनेंगे, पाँच, चार, पाँच, छः, सात, यहाँ सात यहाँ तक हो गए। इसके बाद दो और करते हैं हम, आठ और नौ, ये नौ भाग इसने यहाँ पे बांट दिए। अब देखें कितने बचे यहाँ पे, एक, दो, तीन, तो उसको खाने को मिले तीन भाग। अब अगला प्रश्न हम देखते हैं कि रामू के पास पंद्रह केले हैं और अट्ठारह फूल हैं। अब हमें निम्न प्रश्नों के उत्तर देने हैं। तो यहाँ कहता है कि उसने शाम को एक बटे पाँच केले और एक बटे तीन फूल दिए, तो शाम को कितने केले और कितने फूल मिले? तो बच्चों घबराओ मत, इसमें हम सबसे पहले जितने केले दिए हैं उनको हम पांच भागों में बांटेंगे और पांच भागों में से एक भाग निकालेंगे। तो अभी मैंने पिछले प्रश्न में आपको बताया है कि एक भाग निकालने के लिए हमें क्या करना है, पहले कुल केले की संख्या लिखनी है हमें। यहाँ पे, यहाँ पे लिखेंगे पंद्रह और उसको जितने भाग हमने करने हैं, जैसे पांच भाग करने हैं यहाँ पे, तो इसको हम पांच से भाग कर देंगे तो उत्तर हमारा क्या आएगा, तीन। तो यानी कि शाम को जो हमारे केले मिलेंगे एक भाग मिलेगा, यहाँ पे लिख रखा है एक बटे पाँच, तो एक बटे पाँच भाग मिलना है। तो जब हमने पाँच से इसको पूरी संख्या को भाग करेंगे तो उत्तर आया हमारा तीन। तो एक भाग का उत्तर है तीन, तो इसको तीन केले मिलेंगे। अब उसको फूल देने हैं, तो शाम को फूल कैसे मिलेंगे, फूलों की संख्या कितनी है यहाँ पे, अट्ठारह। यहाँ अट्ठारह फूलों को हमने तीन भागों में बांटना है, तो वही तरीका हमें इसका एक भाग निकालना है पहले। तो अट्ठारह को हम भाग करेंगे तीन से, तीन से भाग करने के बाद हमारा उत्तर आता है छः।
तो जब हम फूलों, अठारह फूलों को तीन भागों में बांट देते हैं तो एक भाग हमारा आता है छः और हमने शाम को कितने भाग देने हैं? एक बटे तीन। तो एक भाग हमारा यहाँ आ चुका है तो उसके हमें फूल देने होंगे छः। अब अगला प्रश्न है यहाँ पे, उसने कमल को दो बटे पाँच केले, अब दूसरा बच्चा है उसको उसने दो बटे पाँच केले दिए। यहाँ आप देख सकते हैं कि पहले भी हमने पांच भाग किए थे, उसमें से एक भाग निकाला था और उसको दिया था हमने तीन केले दे दिए थे, एक भाग आए थे तीन। तो यहाँ पर हम दोबारा इसे नहीं करेंगे, तो यहाँ पर दोबारा वही हम लिख देंगे पंद्रह भाग में पाँच बराबर में तीन, यानी कि वही एक भाग हुआ हमारा तीन केले का। लेकिन चाहिए उसे दो भाग, यहाँ दो बटे पाँच भाग, यहाँ हमने उसे दिए थे एक बटे पाँच भाग, तो एक का तो उत्तर था तीन। अब एक का उत्तर तीन है, लेकिन हमें कितने चाहिए? दो भाग। तो ये एक भाग है, तो दो भाग निकालने के लिए हम क्या करेंगे, इसको दो से हम गुणा करेंगे, जो एक भाग है तीन को हम यहाँ दो से गुणा करेंगे तो उत्तर आया हमारा छः। तो कमल को केले मिलेंगे छः। तो आगे देखते हैं, और उसको उसने दिए फूल तीन बटे छः, कमल को तीन बटे छः फूल मिले। अब इसको हम फूलों को छः भाग में बांटेंगे। यहाँ पर हमने देखा था शाम को जो उसने फूल दिए थे तीन भागों में बांट के दिए थे, यहाँ पर तीन लिखा है, लेकिन अभी कमल को उसने देने हैं छः भागों में। तो छः भाग हम निकालने के लिए सबसे पहले अट्ठारह लिखेंगे और इसको भाग करेंगे हम छः से, तो हमें एक भाग मिल जाएगा। तो एक भाग हुआ हमारा तीन। अब इसके हमने तीन भाग निकालने हैं, तो तीन भाग निकालने के लिए हमें क्या करना होगा, इस तीन को हमें तीन से गुणा करना होगा। तो तीन गुणा तीन उत्तर आया हमारा नौ। इस प्रकार से हम इस सवाल को हल कर सकते हैं। थोड़ा ध्यान से एक बार देखिएगा, अगर आपको समझ नहीं आता तो एक बार दोबारा इस क्वेश्चन को आप देख लें। इसी प्रश्न को हम एक दूसरे तरीके से करके देखते हैं। यहाँ पर हमारे सामने वही केले और वही फूल दिए गए हैं और वही संख्या है उनकी पंद्रह केले और अट्ठारह फूल, और प्रश्न का, प्रश्न भी वह हमारे वही हैं। तो इसके लिए हम इनके ग्रुप्स बनाएंगे, केलों के और फूलों के। ग्रुप्स बनाने के लिए सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि हम केले कितने ग्रुप में बनाएं और फूल कितने ग्रुप में। इसके लिए आप यहाँ देखिए, केले के हैं पांच ग्रुप, यहाँ आप देख सकते हैं कि पांच। तो हमें पांच का ग्रुप बनाने के लिए वही इसका एक भाग का पता होना चाहिए। तो पंद्रह को हम भाग करेंगे पाँच से, तो उत्तर आया हमारा तीन, यानी कि केलों को हमने तीन तीन के ग्रुप में रखना है। इसी तरह फूल लेंगे हम, फूल हैं टोटल हमारे अट्ठारह और यहाँ पर फूल को हमने भागना है, बनाना है तीन तीन भागों में। तो तीन तीन भागों के लिए हम इसे तीन से डिवाइड करेंगे और डिवाइड करने के बाद यहाँ उत्तर आया हमारा छः। तो यानी कि हमें छः फूल एक बार में लेने हैं और इसके इस तरह हमारे तीन भाग बन जाएंगे। तो आइए देखते हैं इसके फूलों को और केलों को भागों में बदलकर। यहाँ पर हमने केलों को तीन तीन भागों में बांट दिया है और इसी तरह हमने फूलों को भी तीन भाग में बांट दिया है। यहाँ एक केले के एक भाग में तीन केले हैं और फूलों के एक भाग में छः केले हैं। तो अब यहाँ हम देख सकते हैं कि उसने शाम को एक बटे पाँच केले दिए। देखो पांच भाग यहाँ हमने कर दिए हैं, तो इसका एक भाग उठा के हम शाम को दे सकते हैं। तो शाम को एक बटे पाँच भाग मिला, यानी कि तीन केले मिल गए। यहाँ देख सकते हैं एक भाग में तीन केले हैं। इसी तरह उसने फूल दिए एक बटे तीन भाग, तो एक बटे तीन भाग यानी कि तीन भाग हमने यहाँ कर दिए, तो एक भाग ये उठा के हम उसे दे देंगे। तो एक भाग में आप देख सकते हैं कितने फूल हैं, तो यहाँ हम बता सकते हैं कि छः फूल दे दिए। तो अगला दूसरे प्रश्न में हम देखते हैं कि कमल को दो बटे पाँच केले, यानी कि पांच भाग केले में से दो केले के भाग दे दिए, एक ये और एक ये, तो ये दो भाग मिलेंगे तो टोटल कितने हो गए केले, छः, तो उसे छः केले मिल जाएंगे। अब अगला है तीन बटे छः फूल दिए। इस प्रश्न में इसने थोड़ी सी रकम बदल दी कि तीन बटे छः फूल दिए, यानी छः भागों में बांटिए। अब तो हमारे यहाँ फूल तीन भागों में है, तो इसे छः भागों में बांटने के लिए तो यहाँ हम इसको छः भागों में बांट देंगे। छः भागों में बांटने के लिए हम इन फूलों को, टोटल फूलों को छः से भाग देंगे, अट्ठारह भाग में छः, तो उत्तर आया हमारा तीन। तो हमें तीन तीन के फूलों के समूह बनाने पड़ेंगे। यहाँ ये तीन फूल ले लिए, इस तरह के हम फूल के समूह बनाएंगे। तो यहाँ हमारे समूह बना चुके हैं हम, और यहाँ देख सकते हैं कि एक समूह में हमारे तीन फूल हैं। तो इस तरह के हमारे छह समूह बन गए, एक दो तीन चार पाँच छः। प्रश्न की शर्त के अनुसार हमने छः भाग बना दिए हैं और इसमें से उसे यानी तीन भाग फूल चाहिए। तो तीन भाग में से हम देखेंगे कितने हैं तीन भाग में फूल, यहाँ पे तीन, तीन, छः और तीन, नौ। तो उत्तर हमारा तीन गुना तीन नौ फूल आया। तो इस तरह भी हम समूह में बांटकर वस्तुओं को उनका भाग निकाल सकते हैं कि एक भाग में वो कितने होंगे और दो भाग में या तीन भाग में। इसके लिए ये ध्यान रखना कि सबसे पहले हमें टोटल जितने भी संख्या है उसको जितना भी नीचे दिया गया है उसे हमें यहाँ पे भाग करना है और जितना उत्तर आएगा उसे हमें जितनी भाग चाहिए उसे हमें उसे गुणा करना है, तब हमारा उत्तर हमें मिलेगा।
तो यहाँ हम देखेंगे कि हमारे सामने कुछ टोपियों वाले बच्चे बैठे हैं। इसमें हमें प्रश्न दिया गया है कि एक बटे तीन टोपियों को हमें लाल रंग से रंगना है और तीन बटे पाँच टोपियों को नीले रंग से रंगना है। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि टोपियां कितनी हैं। तो यहाँ कुल टोपियां हमारी पंद्रह, चाहे तो आप गिन सकते हैं। इसके बाद हमें एक बटे तीन टोपियों को लाल रंग से रंगना है। तो लाल रंग से जो टोपियां होंगी वो कितनी होंगी? टोटल जितनी टोपियां हैं उनको हमने तीन से भाग देना है। यहाँ आप देख सकते हैं कि एक बटे तीन भाग निकालना है पे हमने, तो तीन से भाग करेंगे तो एक भाग आ गया पाँच। तो हमें पांच टोपियां लाल रंग रंग से रंगनी है। तो आइए इन्हें रंग देते हैं, तीन चार पाँच। तो हमने यहाँ पांच टोपियां लाल रंग से रंग दी हैं। इसके बाद इसमें लिखा है कि तीन बटे पाँच टोपियों को नीला रंग करो। तो उसी तरह हमें पांच भाग में इन टोपियों को बांटना होगा। तो उसके लिए हमें पंद्रह को भाग करना होगा पाँच से। तो उत्तर आया हमारा तीन, तो यानी तीन तीन के समूह हुए। तो एक भाग में हमारा तीन टोपी हुई, तो तीन भाग में हमारी टोपियां कितनी होंगी? तीन गुना तीन नौ। तो यानी हमें नौ टोपियों को नीले रंग से रंगना है। तो यहाँ इस टोपी से हम शुरू करेंगे। यहाँ इसको रंग दीजिए, फिर इसको, फिर इसको, फिर इसको, फिर इसे, फिर इसे, फिर इसे, फिर इसे, और लास्ट में हम इसे रंग देंगे। तो हमारे पास एक टोपी बच गई। तो यहाँ पे अगला प्रश्न है कि तुमने कितनी टोपियों में नीला रंग किया? यहाँ हम बता सकते हैं कि नौ टोपियों में। और यहाँ पर सबसे पहले ऊपर लिखा तुमने कितनी टोपियों में लाल रंग भरा, यहाँ हम लिख सकते हैं कि पाँच। और यहाँ टोपियों के कौन से भाग में कोई रंग नहीं भरा, तो यहाँ एक है, तो हम यहाँ लिख सकते हैं एक। तो इस तरह हमने ये प्रश्न हमने करने हैं। बच्चों, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आपको कोई बात समझ नहीं आई तो इस पे कमेंट कर सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पे नए आए हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि जो भी हमारी नई वीडियोस इस चैनल पे आए तो आपको उसी समय प्राप्त हो जाए। धन्यवाद।